Hello friends, welcome back to Anamika's cookbook. आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए झटपट से बनने वाला वेज manchurian की recipe. इस manchurian में आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि कितना सॉफ्ट हमारा manchurian बना है। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट। ये देखिए कितने सॉफ्ट हमारे manchurian बनके तैयार हुए हैं। इसको आप noodles के साथ, राइस के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे मैंने बनाई ये वेज manchurian. वेज manchurian बनाने के लिए मैंने ले लिया यहाँ पे पत्ता गोभी, ये 200 ग्राम के करीब है। इसे मैंने फाइनली चॉप्ड कर लिया है। आप चाहें तो मिक्सी में पल्स मोड पे इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं, इस तरीके का बारीक हो जाता है। साथ ही मैं ले लूँगी यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का गाजर, इसे भी मैंने कद्दूकस करके लिया है। सब्जियाँ हम इसमें बारीक काट के लेंगे ताकि easy मिक्स हो जाए सब। यहाँ पे मैंने ले लिया एक मीडियम साइज़ का प्याज, ये भी बारीक काट के ले लिए। साथ ही ले लिया मैंने 1 चम्मच बारीक काट के शिमला मिर्च। साथ ही हम यहाँ पे ले लेंगे 1 चम्मच अदरक और लहसुन को क्रश करके ले लिया मैंने। 1 चम्मच डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। अदरक का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है manchurian में, तो आप इसको स्किप ना करें, अदरक ज़रूर डालें। लहसुन का आप स्किप कर सकते हो, लहसुन अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं डाल दूंगी स्वाद के अनुसार नमक और अच्छे से अब सभी चीज़ों को हम मिला लेंगे। पहले सभी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 चम्मच मैदा और 2 चम्मच ये ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लोर। मैदा और कॉर्नफ्लोर को डालते समय ध्यान रखें कि हमें ज़्यादा मैदा या कॉर्नफ्लोर नहीं डालना है, उससे हमारे manchurian हार्ड हो जाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा मिक्स करेंगे। अगर 2 चम्मच में हो जाएगा तो ठीक है, नहीं तो और मिक्स करेंगे। अब इसको हाथों से ही अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इसमें अच्छा बाइंडिंग आ गया। अब हम इसमें और मैदा या कॉर्नफ्लोर यूज़ नहीं करेंगे। अब इसके हम छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे, जैसे भी आपको manchurian बनाने हैं, छोटे या बड़े साइज़ में।
ये देखिए, इस तरीके से हम manchurian बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, सारे manchurian बॉल्स मैंने बना के तैयार कर लिए। अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो चलिए फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने लिए कढ़ाई और उसमें मैंने लिया थोड़ा सा तेल। तेल को गर्म होने देंगे। manchurian को फ्राई करने के लिए तेल हमें ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, मीडियम हीट होनी चाहिए। और मीडियम आंच पे ही हम manchurian को फ्राई करेंगे। आंच को मीडियम कर देंगे। तेल हमारा गर्म हो गया। ध्यान रखें कि ज़्यादा गर्म तेल ना हो, नहीं तो फिर manchurian ऊपर से लाल लाल हो जाएंगे और अंदर कच्चे रह जाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैं डाल दूंगी और दोनों तरफ से अच्छे से हम इसे सेक लेंगे। तुरंत हम नहीं छेड़ेंगे, उस साइड पकने देंगे, फिर हम इसे पलट लेंगे। मैंने यहाँ पे मिक्स वेज यूज़ किया है। आप चाहें तो सिर्फ पत्ता गोभी से भी बना सकते हैं या पत्ता गोभी की जगह फूल गोभी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, एक साइड से हो गया। अब हम इसे पलट लेंगे। सभी को मैंने पलट दिया। अब दूसरे साइड से भी अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए, manchurian हमारे सिक चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। गोल्डन ब्राउन हो गया दोनों साइड से। इसी तरीके से मैं दूसरे बैच को भी सेक लूँगी। ये देखिए, मैंने सारे manchurian को फ्राई करके रख लिए। ये देखिए, हमारे कितने सॉफ्ट, एकदम सॉफ्ट manchurian बॉल्स बनके तैयार हो गए। अब हम बनाएंगे इसकी gravy. gravy बनाने के लिए हम बनाएंगे स्लरी। स्लरी बनाने के लिए मैं ले लूँगी यहाँ पे 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर। ये मैंने 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर ले लिए। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। अच्छे से मिक्स करके इसे हम एक साइड रख देंगे और एक और घोल बनाएंगे हम। दूसरा घोल बनाएंगे हम सॉस का। तो यहाँ पे मैं ले लूँगी सोया सॉस, 2 चम्मच ले रही हूँ मैं। 2 चम्मच के करीब मैंने ले लिया सोया सॉस। ये जो घर में हम चम्मच यूज़ करते हैं वही है। यहाँ पे मैं ले रही हूँ 2 चम्मच vinegar, इससे फ्लेवर आएगा हमारे manchurian में। और साथ ही हम डाल देंगे 2 चम्मच चिली सॉस।
दो दो चम्मच ही मैंने सभी कुछ डाला है इसमें, सारे सॉसेज भी मैंने 2-2 चम्मच डाले हैं। 2 चम्मच ही डाल देंगे इसमें टमाटो केचप। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो चलिए अब झटपट से बनाते हैं हम manchurian की gravy. manchurian की gravy बनाने के लिए मैंने ले लिया फ्राई पैन। फ्राई पैन को गर्म होने देंगे। फिर हम इसमें ले लेंगे 2 चम्मच तेल, रिफाइंड ऑयल है ये। manchurian की gravy बनाने के लिए हम आँच को तेज़ ही रखेंगे। अब तेज़ आंच पे हम फटाफट से सब कुछ फ्राई करेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है, आँच को तेज़ ही रखेंगे। यहाँ पे मैं डाल दूंगी 2 चम्मच गार्लिक, लहसुन। लहसुन का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, इसलिए हम लहसुन ज़्यादा डालेंगे इसमें। आँच को तेज़ ही रखना है, फटाफट से हल्का सा सौटे करेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच हरी मिर्च, 1 चम्मच ही डाल दूंगी मैं प्याज, और 1 चम्मच ही हम डाल देंगे शिमला मिर्च। हल्का सा सौटे करेंगे बस 1 मिनट के लिए। देखिए हल्का सा फ्राई हो गया। अब हम इसमें ये वाला जो हमने घोल बना के रखा था सॉस वाला, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको इसी में ऐड कर देंगे। इसको 1 मिनट पकाएंगे। सॉस को इस तरीके से फ्राई करने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है manchurian में। इसको भूनते हुए लगभग 1 मिनट हो गए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 2 कटोरी पानी या 200 ml पानी। ये देखिए पानी में उबाल आ गया। पानी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये जो हमने कॉर्नफ्लोर की स्लरी बना के रखी है। 2 कटोरी में 2 चम्मच की स्लरी जो है काफ़ी है। इससे आपका gravy जो है ना ज़्यादा गाढ़ा बनेगा ना ज़्यादा पतला बनेगा। तो इसको हम थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे इसमें ऐड करेंगे। एक साइड हम चलाते रहेंगे और एक साइड हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे इसमें। सारा स्लरी जो हमने बना के रखा था कॉर्नफ्लोर वाला ऐड कर देंगे और इसे 1 मिनट और पका लेंगे। ये परफेक्ट मेजरमेंट है। 200 ml पानी या 2 कप पानी में 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर। साथ ही डाल दूंगी मैं यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालते समय ध्यान रहे, सॉस हमने ऐड किया उसमें भी नमक होता है। और आधा चम्मच में डाल दूंगी काली मिर्च पाउडर।
अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो काली मिर्च का पाउडर थोड़ा कम भी डाल सकते हैं। इसमें एक उबाल आने देंगे। इसको लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन सकती हैं। ये देखिए इसमें उबाल आ गया है। 1 मिनट उबलने देंगे हम इसे। ये देखिए मैं चम्मच से दिखा रही हूँ आपको, ये गाढ़ा होने लग गए। ये देखिए अब हम ऐड कर देंगे इसमें manchurian बॉल्स जो हमने फ्राई करके रखे हैं। इसको भी 1 मिनट हम इसके साथ पका लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे हमारे manchurian बनके तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। तो लीजिए हमारे वेज manchurian बनके तैयार हैं। आज मैं इसे सर्व कर रही हूँ noodles के साथ। ये देखिए इस तरीके से आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। आपको मेरी recipe कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसी नई recipe के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching, enjoy cooking.